मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानंदमाधवम। मित्रों, आप सबका स्वागत है। अभी तक हम लोगों ने प्रत्यक्ष प्रमाण की चर्चा कर ली है, अनुमान प्रमाण की भी चर्चा हो गई है। तीसरा जो प्रमाण है वह है उपमान प्रमाण। आज हम उपमान प्रमाण के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। जैसे कि आप जानते हैं, अन्नम भट्ट ने तर्क संग्रह में उपमान का लक्षण लिखा है, उपमितिकरणम उपमानम। फिर प्रश्न आया, उपमिति किसको कहते हैं? तो उसका उत्तर वहीं पर दिया गया, संज्ञा संज्ञी संबंध ज्ञानम उपमिति ही। तो आइए इसको हम समझते हैं उदाहरण के द्वारा। एक व्यक्ति है ग्रामीण, ग्राम में रहने वाला व्यक्ति को हम ग्रामीण कहते हैं। और दूसरा व्यक्ति है आरण्यक। अरण्यक का अर्थ होता है वन, जंगल। तो अरण्य में रहने वाला जो व्यक्ति है वो आरण्यक है। तो एक बार कोई आरण्यक व्यक्ति गांव में आया, ग्रामीण से मिला। तो ग्रामीण गवय नाम का जो पशु है उसको नहीं जानता है, गवय के बारे में उसकी जानकारी नहीं है, क्योंकि गवय एक पशु विशेष है जो प्रायः जंगल में पाया जाता है, वो पालतू जानवर नहीं है। इसलिए ग्रामीण ने गवय को नहीं देखा था, उसके बारे में कुछ सुन रखा था। तो उसने प्रश्न पूछा, गवय कीदृशः, गवय कैसा होता है? तो जो आरण्यक है वो गवय को जानता है, लेकिन विचारता है कि हम इस ग्रामीण को कैसे समझाएं। तो आरण्य को मालूम है कि ग्रामीण गौ के बारे में जानता है, तो उत्तर देता है गो सदृश गवय हम, गाय जैसा ही एक पशु है उसको गवय कहा जाता है। गवय एक पशु है जो गाय जैसा होता है। तो ये बात यहाँ पर ख़त्म हो गई। आरण्यक व्यक्ति अपना घर चला गया, जंगल में चला गया। कालांतर में वह ग्रामीण व्यक्ति किसी काम के कारण वन में गया, वनंगतः। तो जब वो वन में गया तो उसने जंगल में गो सदृशम पिंडम पश्यति, गो जैसे एक पिंड मतलब गाय जैसा एक पशु को देखा, अर्थात उसने गवय को देखा। लेकिन अभी वो गवय को नहीं जानता है कि यह पशु जो मुझे दिखाई दे रहा है वो गवय है। तो वो गो सदृश पिंड को देख रहा है। तो उसको ज्ञान हुआ, जब वो गो सदृश पिंड को देखेगा तो उसको क्या ज्ञान होगा? उसको ज्ञान होगा कि यह जो पशु मुझे दिखाई दे रहा है वह गाय जैसा है। अयं गो सदृशः, यह जो पिंड मुझे दिखाई दे रहा है वह गाय जैसा है। अयं गो सदृशः, यह ज्ञान होगा। इस ज्ञान का नाम हमने रखा है सादृश्य ज्ञान। इसको हम सादृश्य ज्ञान कहते हैं।
अयम पिंड गो सदृशः, ये सादृश्य ज्ञान हुआ। उसके बाद जब उस ग्रामीण व्यक्ति को सादृश्य ज्ञान होगा कि जो पशु मुझे दिखाई दे रहा है वह गाय जैसा है, तब उसको याद आएगा जो आरण्यक ने कहा था। क्या कहा था? गो सदृश गवयः, जो गांव में कहा था पहले दूसरे देश में जो वाक्य बोला था, उस वाक्यार्थ का उसको स्मरण होगा। तो जो स्मरण होगा उसका हमने नाम दिया अतिदेश वाक्यार्थ स्मरण। दूसरे देश में जो वाक्यार्थ बोला गया था उसका इस देश में अभी जंगल में स्मरण हो रहा है, यह हो गया अतिदेश वाक्यार्थ स्मरण। जब वह गोसदृश पिंड को उसने देखा, उसको सादृश्य ज्ञान हुआ कि यह पशु गाय जैसा है। फिर वो वाक्यार्थ का स्मरण करेगा कि जो गाय जैसा ही गवय होता है, ऐसा आरण्यक ने कहा था। उसके बाद उसको निश्चय हो जाएगा कि जिस पशु को मैं देख रहा हूँ वही गवय है, अयं गवय। यह ज्ञान उत्पन्न होगा। इस ज्ञान का नाम है उपमिति। इसी को हम उपमिति कहते हैं। मित्रों, तो ये आपने समझ लिया कि उपमिति की उत्पत्ति कैसे होती है। लेकिन आरंभ में हमने कहा था उपमिति करणम उपमानम, उपमिति का करण उपमान है। तो उपमिति का करण उपमान कैसे है, इसके लिए हम उपमिति के क्रम को एक बार फिर समझाते हैं। तो सबसे पहले नंबर में क्या हुआ, सादृश्य ज्ञान हुआ। जब वो ग्रामीण पुरुष जंगल में गया, उसने गो सदृश पिंड को देखा, गवय को देखा, तो उसको सादृश्य ज्ञान हुआ, अयं गो सदृश। ये हुआ नंबर एक। नंबर दो में क्या हुआ, उसको अतिदेश वाक्यार्थ का स्मरण हुआ, वाक्यार्थ का स्मरण हुआ, गो सदृशो गवय, इस प्रकार का वाक्यार्थ का स्मरण हुआ। नंबर तीन, अयं गवय, ये उपमिति हो गई। यह क्रम हम जानते हैं और हमको करण जानना है। तो अयं गवय जो उपमिति हुई उसका करण क्या होगा, तो करण का लक्षण आपको मालूम है, व्यापार जनकम सत असाधारणम कारणम करणम। इसकी चर्चा हम अलग से कर चुके हैं, आप उसको दोबारा देख सकते हैं उस वीडियो को। तो व्यापार कौन है, तज्जन्यत्व से तज्जन्य जन को व्यापार, इसकी भी चर्चा हम पहले कर चुके हैं, तो अभी हम उस पर ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। तो यहाँ पर सादृश्य ज्ञान करण बनेगा, अद्देश वाक्यार्थ स्मरण व्यापार बनेगा और उपमिति फल बनेगा। क्योंकि उपमिति रूप फल का असाधारण कारण है सादृश्य ज्ञान, और अद्देश वाक्यार्थ स्मरण रूप व्यापार का जनक भी है सादृश्य ज्ञान। तो व्यापार का जनक भी है और असाधारण कारण भी है, इसलिए सादृश्य ज्ञान उपमिति का करण है। और जो उपमिति का करण होता है उसी को हम उपमान प्रमाण कहते हैं। अतः यह सिद्ध हुआ कि सादृश्य ज्ञानम उपमान प्रमाणम, सादृश्य ज्ञान ही उपमान प्रमाण है।
मित्रों, अभी आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि आरंभ में कहा गया था संज्ञा संज्ञी संबंध ज्ञान उपमिति। संज्ञा और संज्ञी का जो संबंध ज्ञान है उसको उपमिति कहते हैं। तो यहाँ संज्ञा संज्ञी संबंध ज्ञान क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है? तो मैं आपको बताऊं, गवय जो शब्द का उच्चारण हो रहा है वो संज्ञा है, नाम है, और गवय जो पशु है वो संज्ञी है। उन दोनों के बीच जो संबंध है वो शक्ति है। तो जब किसी को उपमिति हो रही है, अर्थात जो ग्रामीण है उसने इस अंतिम में उसको जो ज्ञान हुआ कि यह पशु जो मैं देख रहा हूँ यह गवय है, अयं गवय, तो यहाँ उसने नया क्या जाना, उसने गवय पद और गवय पिंड उस दोनों के बीच में संबंध को जाना। तो यह जो पद और पदार्थ का संबंध है, शक्ति का ज्ञान ही उपमिति है और उसके प्रति सादृश्य ज्ञान यहाँ पर कारण बन रहा है, उसी को हम उपमान प्रमाण कहते हैं। आपको कैसा लगा यह वीडियो और आपकी कुछ इसमें प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं अपने प्रश्न को। अपने ध्यानपूर्वक इसको सुना। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।